Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्नेहा। आज मैं यहाँ पे बनाने वाली हूँ palak ke pakode, जो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो आप इनको बनाइए। तो यहाँ देखिए मैंने दो जोड़ी palak लिया है और यहाँ पे लिया है हमने तीन बड़े चम्मच बेसन और एक चम्मच चावल का आटा। तो चावल का आटा मिलाने से बहुत ही crispy pakode बनते हैं, तो आप ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे ली कटी हुई हरी धनिया, एक कटोरी, लगभग दो बड़े आलू कट करके और दो बड़ी प्याज, इनको भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो आप यहाँ पे चाहे तो और भी मसाले ऐड कर सकते हैं, मैं सिर्फ इतना ही डालूँगी। और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो पहले हम इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं, हल्दी और नमक को। तो आपको बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए पेस्ट बनाना है, और क्योंकि जो palak है उसमें भी बहुत ज़्यादा पानी छूटता है, जैसे ही हम उसमें नमक डा-, नमक डालेंगे तो उसमें बहुत सारा पानी निकलता है। तो आपको बिल्कुल थिक पेस्ट बनाना है इसका। और अब हम इसमें तो अब हम इसमें मिक्स कर लेते हैं palak. तो इसको अच्छे से मिक्स करना है, और आप इसको हाथ से मिक्स करिए तो ज़्यादा अच्छे से मिक्स होगा। तो थोड़ा सा पानी अभी और डालेंगे हम, बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो आपका जो बैटर है बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा और आप पकौड़े अच्छे से नहीं बना पाएंगे। तो अब हम मिक्स कर देते हैं इसमें प्याज और आलू कटे हुए। तो सिर्फ palak ke pakode भी आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे आलू प्याज भी मिक्स कर लिए क्योंकि बच्चों को थोड़ा आलू ज़्यादा पसंद होता है, इस वजह से। तो ये देखिए हमने इसका बैटर तैयार कर लिया है। और इस तरह से थिक बैटर बनाइए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं बनाइए, नहीं तो फिर आपके पकौड़े अच्छे से नहीं बनेंगे। और आप इसमें चाहें तो मिर्च का पेस्ट बनाकर भी ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो बहुत ज़्यादा मिर्च का पेस्ट मत डालिए, बारीक टुकड़ों में डालेंगे तो मिर्च के टुकड़े हम अलग भी कर सकते हैं। तो आप इनको बच्चों को भी बना कर दीजिए, जो palak नहीं खाते हैं वो इस तरह से पकौड़े बना के देंगे तो खाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑयल को हमने रख दिया है गैस पर गर्म होने के लिए, और थोड़ा अच्छा गर्म हो जाना चाहिए। और इस तरह से हम इसमें पकौड़े डालते जाएंगे।
बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी लगते हैं पकौड़े तो आप किसी भी चटनी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। और बड़ों के लिए भी हेल्दी है क्योंकि इसमें palak डाला हुआ है और बच्चों को भी पसंद आएगा क्योंकि इसमें हमने आलू भी मिक्स किया हुआ है। तो इसी बहाने से बच्चे थोड़ा palak भी खाएँगे, नहीं तो वैसे तो बच्चे palak जल्दी नहीं खाते हैं। तो ये देखिए हमने सारे पकौड़े कढ़ाई में डाल दिए हैं। अब दो मिनट रुकने के बाद हम इसको फिर पलटेंगे। तुरंत इसको नहीं पलटना है, दो तीन मिनट के बाद ही आप पलटें, जब थोड़ा इनका कलर चेंज होने लगे। ये देखिए इस तरह से। और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है अच्छे से, ताकि अंदर से भी अच्छे से पक जाए। और बहुत ही crispy pakode बनकर तैयार होते हैं अगर आप इस तरह से बनाते हैं। बहुत ज़्यादा बेसन की मात्रा आपको नहीं रखनी है, बेसन ज़्यादा रखेंगे तो पकौड़े उतने ज़्यादा crispy नहीं बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे। तो आप यहाँ पे बेसन की मात्रा कम ही रखिए। और तो ये देखिए पकौड़े हमारे बिल्कुल पक चुके हैं और अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो जब भी आपका मन करे बिल्कुल इनको फटाफट बनाइए। और इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं सोखता है। तो चलिए एक बार हम और डाल देते हैं।
सर ये मीटिंग ज्वाइन नहीं हो पा रही। वो पासकोड मांग रहा है जो कि गलत बता रहा है मैम पासकोड जो लिखा है वो बता रहा है।
और आप इसको किसी भी चटनी के साथ, सॉस के साथ या टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं।
हाँ सर।
और बच्चों के लिए भी हेल्दी है, बड़ों के लिए भी हेल्दी है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं सोखता है।
नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है।
तो ये देखिए, बिल्कुल हमारे जो पकौड़े हैं बनकर रेडी हो गए हैं और बहुत ही crispy और क्रंची बने हुए हैं। तो आप गर्मा गर्म इस तरह से पकौड़े बनाइए और सबको खिलाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।